हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बनाएँगे हलवाई स्टाइल बेसन की बर्फी। मुँह में घुल जाने वाली बर्फी बनेगी ये फ्रेंड्स, हर एज के लोग खा सकते हैं इसे, बिना कोई झंझट के, ना कोई चाशनी का टेंशन, ना कोई मावा, ना कोई मिल्क पाउडर। बहुत ही सिंपल recipe है फ्रेंड्स, recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमें लेना है एक नॉनस्टिक कढ़ाई या नॉनस्टिक पैन। इसमें हम डालेंगे घी। देसी घी का यूज कीजिए फ्रेंड, बहुत ही डिलीशियस लगती है हमारी ये बेसन की बर्फी। तो इस तरीके से हमें ले लेना है घी। यहाँ पे मैंने शुद्ध देसी घी लिया है। इस तरीके से हमने घी ले लिया है। घी को अच्छे से मेल्ट होने देना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चना दाल बेसन। ओके, सो फाइन बेसन हमें ले लेना है। इस तरीके से छान लेना है। छानने से क्या होगा, कोई भी अगर इसमें गुठलियां रहती है वो भी निकल जाएगी, इम्प्योरिटीज है वो भी निकल जाएगी। इस तरीके से हमने बेसन को छान लिया है। साथ में हम डालेंगे फाइन सूजी या फाइन रवा। अगर मोटी सूजी है फ्रेंड्स तो उसे आप मिक्सी के जार में ग्राइंड कर लेना और ये सूजी आप यूज कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको पहले मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स सारा मेजरमेंट मैंने परफेक्ट बताया है, परफेक्ट मेजरमेंट के साथ मैंने ये बर्फी बताई है। तो ना घी ज्यादा लेना है ना बाकी चीजें, जो चीजें जैसी बताई गई है एज it is follow करो। स्टार्टिंग में ये मिश्रण आपको ड्राई लगेगा, बट जैसे ही हम इसे लो फ्लेम पे लगातार भूनते रहेंगे ये मिश्रण जो है लूज होते जाएगा, मीन्स सॉफ्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे घी रिलीज होना स्टार्ट होगा फ्रेंड्स, है ना। तो परफेक्ट साइन क्या होता है, जब भी हम बेसन को भूनते हैं धीरे धीरे भूनने के बाद ये देखिए अब क्या हुआ, इसका टेक्सचर जो है, इसकी कंसिस्टेंसी जो है एकदम सॉफ्ट हो गई है, है ना। इस तरीके से सॉफ्ट। अब हम फिर से इसे भूनेंगे लगातार जब तक ये एकदम थिन कंसिस्टेंसी का नहीं हो जाता, है ना। लगातार चलाते रहना है, पेशेंस के साथ हमें बनानी है ये बर्फी, तो ही आपकी बर्फी कच्ची नहीं लगेगी, है ना। ये देखिए कंसिस्टेंसी अभी भी हमें इसे लगातार चलाते रहना है। अब फाइनल कंसिस्टेंसी मैं आपको शो करती हूँ कि किस तरीके से हमें चाहिए। एकदम रवा और बेसन एकदम परफेक्ट भूनना है फ्रेंड्स। ये देखिए और ये थिन होते जा रहा है क्योंकि हम इसे लगातार चलाते रहे, चला रहे हैं। तो यहाँ पे ये देखिए फाइनली हमारी ये जो है परफेक्ट कंसिस्टेंसी है, एकदम दानेदार बनेगी हमारी ये बर्फी, क्योंकि हमने यहाँ पे फाइन सूजी रवा का यूज किया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स फाइनली इस तरीके से हमें कंसिस्टेंसी चाहिए। अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को बंद कर देंगे। इसमें हम डालेंगे पाउडर शुगर, ठीक है। घर की पिसी हुई चीनी चलेगी या रेडीमेड शुगर, पाउडर शुगर भी चलेगा। इस तरीके से छान लेना है।
एज it is follow करो फ्रेंड्स, recipe को एकदम परफेक्ट बनेगी। इस तरीके से छानने के बाद हम एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। इस स्टेज पे आपको लग रहा होगा कि ये मिश्रण ड्राई है, बट नहीं फ्रेंड्स, हम फ्लेम को फिर से ऑन करेंगे। यहाँ पे ये देखिए फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है। अब हम इसे फिर से भूनेंगे लो फ्लेम पे। लो फ्लेम पे इसे लगातार भूनते रहना है जब तक ये अच्छा सा सॉफ्ट सा डो नहीं बनता। ठीक है, डो लाइक कंसिस्टेंसी इसकी रहेगी। ये देखिए लगातार चलाते चलाते हमने यहाँ पे सॉफ्ट सा डो जैसा बना लिया है। अब इसमें हम डालेंगे इलायची पाउडर, जो कि बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगा हमारी besan burfi में। इस तरीके से मिश्रण जो है पैन को छोड़ते जाएगा और हमारा सॉफ्ट सा जो है मिश्रण का बर्फी का डो जो है रेडी हो जाएगा। ये देखिए friends, this is the perfect size. दो तीन मिनट अगर आपको कलर और डार्क चाहिए तो थोड़ा और आप कुक कर सकते हो। फाइनली यहाँ पे कोई भी इस तरीके से टिन ले लीजिए और इसमें आपको घी से ग्रीस कर लेना है। ठीक है, इस तरीके से हमने ट्रांसफर कर दिया है फ्रेंड्स। आप पार्चमेंट पेपर का भी यूज कर सकते हो या बटर पेपर का भी यूज कर सकते हो। एक बार अच्छे से टैप कर लीजिए और गार्निशिंग के लिए यहाँ पे मैंने पिस्ताशियो का यूज किया है, आप सिल्वर वर्क भी यूज कर सकते हो। इस तरीके से हमें पूरी तरीके से इसे ठंडा कर लेना है रूम टेम्परेचर पे, ओके। या फिर आप इसे ठंडा होने के बाद 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में सेमी सेट होते तक आप रख सकते हो। हल्का सा जैसे ही फ्रिज में सेट हो जाता है इस तरीके से मार्क्स लगा लीजिए। इस तरीके से मार्क लगाने के बाद अगेन आप इसे फ्रिज में सेट करने रख दीजिए। आधे घंटे बाद ये परफेक्टली सेट हो जाएगा। अगर आपको रूम टेम्परेचर पे ही सेट करना है तो कोई बात नहीं, रूम टेम्परेचर पे भी सेट कर सकते हो। मैंने तो इसे फ्रिज में सेट किया है और फाइनली ये मेरी दानेदार बेसन की बर्फी बिना झंझट वाली रेडी हो गई है फ्रेंड्स। लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले फ्रेंड्स। और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर।